तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं आपका Instagram आईडी Monetization के लिए एलिजिबल है या नहीं है। इस वीडियो में मैं आप सबको बताने वाला हूं, तो आप सब इस वीडियो पर बने रहिएगा एंड तक। और आप सभी चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन घंटे के निशान ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए हम चलते हैं अपने मोबाइल के इस स्क्रीन पर। तो हेलो दोस्तों, हम आगे मोबाइल के इस स्क्रीन पर। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, Instagram को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप सबको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा गाइज, आप सब देख सकते हैं। तो आपको अपने प्रोफाइल में आ जाना है। प्रोफाइल में आ जाने के बाद आपको क्या करना है, ये जो तीन मतलब लाइन दिख रहा है ऐसे, तो उस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, यानी थ्री मेनू पे आपको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ सेटिंग पे आप सबको क्लिक कर देना है गाइज, ठीक है। सेटिंग पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप सबको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो अब आप सबको क्या करना है, क्रिएटर पे आपको क्लिक कर देना है। क्रिएटर पे आप सब जैसे क्लिक करेंगे तो आप सबको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप सबको क्या करना है, Monetization स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप सबको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा गाइज। सॉरी गाइज, मैं डाटा नहीं खोला हूँ, तो चलिए मैं डाटा खोल देता हूँ, यानी मैं नेट नहीं खोला हूँ तो मैं नेट खोल देता हूँ। और चलिए अब मैं मतलब अब फिर से थोड़ा सा बैक आ जाता हूँ। बैक आ जाने के बाद दोस्तों मैं फिर से Monetization स्टेटस वाला ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ। यहाँ क्लिक करने के बाद आप सबको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा गाइज, आप सब देख सकते हैं। अगर आपका Instagram आईडी Monetization के लिए एलिजिबल हो चुका है गाइज, तो यहाँ आप सबको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, you are eligible for Monetization, ठीक है, यानी आप मतलब आप Monetization के लिए योग्य हैं गाइज, ठीक है, मतलब आपको चुन लिया गया है। अगर दोस्तों मतलब अगर फ्यूचर उचर आता है, मतलब आगे का जो भी इसका प्रक्रिया होगा, ठीक है, तो उस पर मैं अलग से आप सबके लिए एक वीडियो बनाऊंगा। तो आप सब इस प्रकार से दोस्तों आप सब चेक कर सकते हैं कि आपका Instagram आईडी Monetization के लिए एलिजिबल है या नहीं है गाइज, ठीक है। और मैं आपको बता दूं गाइज कि ये ऑप्शन ये ऑप्शन आपको कितने मतलब फ्लोर्स पर मिलेगा। तो चलिए इसमें बैंक आकर दिखा देता हूँ। सबसे पहले मैं अपने प्रोफाइल में जाता हूँ। प्रोफाइल में आने के बाद गाइज आप सब देख सकते हैं कि मेरे Instagram आईडी पर कितना फ्लोर्स है गाइज, आप सब देख सकते हैं। लेकिन ये ये वाला फ्यूचर यानी मेरा Monetization वाला फ्यूचर एलिजिबल हो चुका है गाइज, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों चेक कर सकते हैं। अगर आपके फ्लोर्स मतलब 800 है तो आपको गाइज मिल जाएगा वो वाला फ्यूचर, और एक हज़ार है तो अभी दोस्तों आपको मिल जाएगा ये वाला फ्यूचर गाइज, ठीक है। तो I hope दोस्तों आप सब जान गए होंगे और सीख गए होंगे कि आपका Instagram आईडी Monetization के लिए एलिजिबल है या नहीं है। अगर दोस्तों अभी तक इंडिया में नहीं आया है Monetization वाला फ्यूचर गाइज, ठीक है, अगर दोस्तों इंडिया में आ जाएगा तो दोस्तों आपका भी Instagram आईडी मोनेटाइज हो जाएगा। और क्या-क्या प्रक्रिया करना पड़ेगा उसके लिए दोस्तों मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा, तो आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलते हैं आप सबसे अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइज आप सब अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।